अचानक हुआ इक्यानवे साल की महिला को बच्चा, फिर आगे जो हुआ जानकर आपके होश उड़ जाएंगे। और आखिर क्यों आजकल चीन के लोग सड़े हुए अंडे खा रहे हैं और कैसे एक चोर की वजह से मोनालिसा पेंटिंग आज इतनी फेमस हो पाई, और कौन है यह बच्चा जो केबीसी का यंगेस्ट करोड़पति बन गया, और आखिर क्यों गर्भवती महिलाओं को सांप नहीं काटते, दुनिया की सबसे खतरनाक छिपकली जो पल भर में किसी की जान ले सकती है, और पुराने जमाने में टैटू कैसे बनाए जाते थे देखकर हैरान रह जाओगे, और सीसीटीवी कैमरा के वीडियो की क्वालिटी इतनी खराब क्यों होती है जानने के लिए बने रहिए आखिर तक। नंबर बारह, क्या हुआ जब इक्यानवे साल की महिला प्रेग्नेंट हो गई? जी हाँ, ये कहानी है चिलियन टाउन में रहने वाली एस्टेला मेलेंडेज की, जो अपने पति के साथ रहती थीं, लेकिन एक दिन इक्यानवे साल की उम्र में उनके पति की डेथ हो गई और यह अकेली पड़ गई क्योंकि इनके कोई भी बच्चे नहीं थे। एक मेडिकल कंडीशन की वजह से यह कभी मां नहीं बन पाई। अपने पति की मौत से कुछ टाइम पहले इन्होंने ऑपरेशन करा के अपने शरीर में मौजूद ट्यूमर को निकलवाया था और पति की मौत के बाद टेंशन की वजह से इनकी तबीयत और खराब हो गई और जांच करवाई गई तो पता चला कि इनको एक और ट्यूमर है। ज्यादा जांच करने पर पता चला कि यह पिछले साठ साल से प्रेग्नेंट थी। पिछले साठ साल से उनके यूट्रस में फीटस पल रहे थे। यह एक अजीबोगरीब तरह की मेडिकल कंडीशन होती है जिसमें बेबी कोख से बाहर ग्रो होने लगता है, जिसे स्टोन बेबी भी कहा जाता है। ज्यादातर केसेस में यह बच्चे दवाइयों की मदद से अंदर ही डिजोल्व हो जाता है, लेकिन इनके केस में ऐसा नहीं हुआ। हालांकि अब इनकी उम्र ज्यादा हो चुकी थी, इसलिए इस बच्चे को ऑपरेशन करके बाहर नहीं निकाला जा सकता था, लेकिन इन्हें यह बात लेट पता चली, वरना बहुत सालों पहले ही से ऑपरेशन करवाकर इसे निकलवाकर मां बन सकती थी। हालांकि उनकी यह स्टोरी काफी वायरल हुई और कई न्यूज चैनल्स ने इसे कवर किया। नंबर ग्यारह, आखिर क्यों चीन के लोग सड़े हुए अंडे खा रहे हैं? दरअसल मैं बात कर रहा हूं सेंचुरी एग्स की, जो चीन में काफी पॉपुलर है, जो कि नॉर्मल मुर्गी और बतख के अंडे होते हैं, जिन्हें सबसे पहले चूने के पानी में डुबोकर और फिर लकड़ी के बुरादे में लपेटकर हफ्तों तक रख दिया जाता है, जिसके बाद इन्हें खाया जाता है। इनमें से बिल्कुल सड़ी हुई बदबू आती है और यह बिल्कुल काले पड़ चुके होते हैं, लेकिन चीन के लोग इन्हें काफी पसंद करते हैं क्योंकि उनके मुताबिक इस अंडे को खाने से उनकी कई बीमारियां दूर होती हैं। नंबर दस, कैसे एक चोर की वजह से मोनालिसा आज इतनी फेमस है। लियोनार्डो दा विंची की मौत के ढाई सौ साल बाद मोनालिसा को फ्रांस के लूव्र म्यूजियम में लाया गया था। इससे पहले मोनालिसा कुछ रॉयल फैमिलीज और आर्टिस्ट में ही फेमस थी, लेकिन यहां से यह पेंटिंग उन्नीस सौ ग्यारह में चोरी हो गई, जिसकी वजह से यह खबर पूरी दुनिया में चलने लगी और पूरी दुनिया को मोनालिसा के बारे में पता चल गया। इस पेंटिंग को विंचेंजो पेरुजिया ने चुराया था, जो दो सालों तक इस पेंटिंग को बेच ही नहीं पाया क्योंकि यह इतनी ज्यादा पॉपुलर हो चुकी थी। लेकिन फिर इसे इटली में इस पेंटिंग को बेचते हुए पकड़ लिया गया। फिर वापस से मोनालिसा को फ्रांस लाया गया और तब तक यह एक ट्रेजर बन चुकी थी।
और आज इसकी एस्टिमेटेड प्राइस वन बिलियन डॉलर है। नंबर नौ, ये बच्चा केबीसी का यंगेस्ट करोड़पति बन चुका है। असल में रिसेंटली केबीसी सीजन पंद्रह में हरियाणा के मयंक ने पार्टिसिपेट किया था, जो आठवीं क्लास के स्टूडेंट है। और इतनी कम उम्र में भी इन्होंने 12.5 लाख के क्वेश्चंस तक तो कोई लाइफलाइन नहीं ली। हालांकि एक करोड़ के सवाल का जवाब इन्होंने लाइफलाइन की मदद से दिया और सात करोड़ तक पहुंचने पर इन्होंने गेम क्विट कर दिया और यह केबीसी के यंगेस्ट करोड़पति बन गए। नंबर आठ, क्या आपको पता है कि धार्मिक मान्यताओं के अनुसार कहा जाता है कि गर्भवती स्त्री को सांप कभी नहीं काटते हैं। इतना ही नहीं, गर्भवती स्त्री को देखकर सांप अंधा हो जाता है। गर्भवती महिला को सांप न काटने का वर्णन ब्रह्मवैवर्त पुराण में मिलता है। ब्रह्मवैवर्त पुराण की कथा के अनुसार एक बार एक गर्भवती स्त्री शिवालय में भगवान शिव की तपस्या कर रही थी। वह तपस्या में पूरी तरह से लीन थी। शिवालय में दो सांप आ गए और गर्भवती स्त्री को परेशान करने लगे। इस कारण स्त्री का ध्यान भंग हो गया। तपस्या भंग होने के कारण स्त्री के गर्भ में पल रहे शिशु ने पूरे सर्प वंश को श्राप दे दिया कि आज के बाद कोई भी सांप, नाग और नागिन जब भी किसी गर्भवती स्त्री के पास जाएगा तो वो अंधा हो जाएगा। इस घटना के बाद से ही ऐसी मान्यता प्रचलित हो गई कि गर्भवती स्त्री को देखकर सांप अंधे हो जाते हैं और उसे काटते भी नहीं हैं। नंबर सात, यह कहानी सुनकर आपको भी ऐसा लगेगा कि ऐसी औलाद ईश्वर दुश्मन को भी ना दे। दरअसल रेमंड्स कंपनी के मालिक विजय पाट सिंघानिया ने इसे बहुत बड़ा क्लॉथिंग ब्रांड बनाया, क्योंकि इनके पिताजी ने इसे सिर्फ एक क्लॉथिंग मील के रूप में खरीदा था, लेकिन इसे बड़ा करने में इनका ही हाथ था और एक समय पर इनकी नेटवर्थ एक हजार करोड़ तक पहुंच गई थी। लेकिन 2015 में इन्होंने इस कंपनी के अपने सैंतीस प्रतिशत स्टेक अपने बेटे गौतम सिंघानिया के नाम करने का फैसला लिया। इसके बदले इन्हें एक अपार्टमेंट मिलना था, लेकिन वह अपार्टमेंट इनके बेटे ने कभी इन्हें दिया ही नहीं। इसके बाद यह मुद्दा एक लीगल केस बन गया और इन्होंने अपने बेटे से लीगल लड़ाई लड़ी, पर इसकी वजह से इन्हें कंपनी से ही निकाल दिया गया और आज यह एक रेंट की जगह पर रहते हैं। नंबर छह, वैसे तो लुई विटॉन कंपनी अपनी महंगी महंगी चीजों के लिए जानी जाती है और इसके प्रोडक्ट्स बिल्कुल लग्जरी होते हैं और आजकल इसके ईयरफोन्स की काफी चर्चा हो रही है, जिनका नाम होराइजन लाइट अप ईयरफोन्स है और इनकी डिजाइन आप देख ही सकते हैं कितनी ज्यादा अनोखी है, पर कीमत भी 1.38 लाख रुपए है। यह न सिर्फ बेहतरीन साउंड सिस्टम के साथ बल्कि बेहतरीन डिजाइन के साथ आते हैं, जो फैशन सिंबल भी है और आजकल यह इंटरनेट पर धूम मचा रहे हैं। नंबर पांच, ये लोग रातों रात करोड़पति बन गए। नंबर वन, 2006 में एक मछुआरा रोज की तरह मछलियां पकड़ रहा था, तभी उसका कांटा एक बड़े पत्थर में जाकर फंस गया और ये बंदा इसको गुड लक समझकर अपने घर ले आया। दस साल बाद जब उसके घर में आग लगी तो पता चला कि ये कोई मामूली पत्थर नहीं बल्कि एक असली मोती है, जिसे बाद में 100 मिलियन डॉलर्स में बेचा गया। नंबर टू, पेंसिल्वेनिया में एक बंदे ने चार डॉलर में एक पेंटिंग खरीदा। जब इस बंदे ने उसे पेंटिंग के फ्रेम को खोला तो उसके अंदर एक पेपर मिला और यह कोई आम पेपर नहीं बल्कि अमेरिका के आजादी का पेपर था, जिसे बाद में 2.4 मिलियन डॉलर्स में बेचा गया। नंबर चार, दुनिया की सबसे खतरनाक छिपकली। इसके बारे में जानकर आपके होश उड़ जाएंगे। यह छिपकली एरिजोना, न्यू मैक्सिको जैसे कई देशों में पाई जाती है, जिसका नाम है गिल मॉन्स्टर। इसकी बाइट का कोई भी एंटीटोड आज तक नहीं मिल सका है, यानी कि इसके कांटे का कोई इलाज नहीं है और इसका जहर बहुत खतरनाक होता है। जिसे भी यह काटती है उसकी मौत मानो पक्की होती है और देखकर भी यह लिजर्ड कितनी ज्यादा खतरनाक लग रही है। नंबर तीन, एक्सकैवेटर मशीन, जिसे हम जेसीबी भी कहते हैं। क्या आपको पता है कि उसे कैसे चलाया जाता है? आपको बता दे कि इसको चलाना कार चलाने से भी ज्यादा आसान है। चलिए जानते हैं। देखिए, एक्सकावेटर मशीन को आगे चलाने के लिए सीट के सामने लगे दोनों लीवर को आगे पुश करेंगे, वहीं पीछे चलाने के लिए दोनों लीवर को पीछे की तरफ खींचेंगे और एक एक लीवर को दबाने पर यह लेफ्ट और राइट में जाएगी। वहीं पूरी मशीन को अपनी जगह पर घुमाने के लिए कैबिन के इस साइड में एक लीवर लगा होता है और इसके आगे लगे बूम से खुदाई करने के लिए केबिन के राइट में एक और लीवर लगा होता है। उसे आगे करने पर बूम नीचे जाता है और पीछे खींचने पर बूम ऊपर उठता है। नंबर दो, आजकल टैटू बनाने की कई एडवांस मशीनें हैं जिनसे ज्यादा दर्द नहीं होता, पर क्या आपको पता है कि पुराने जमाने में भी टैटू बनाए जाते थे? और उस जमाने में टैटू बनाने के लिए सबसे पहले एक लकड़ी में कांटे को कुछ इस तरह फंसाया जाता था और फिर कांटे को इंक में डुबोकर स्किन पर ठोका ज्यादा था, जिससे बेहद दर्द होता था। लेकिन पुराने जमाने में लोग फिर भी टैटू करवा लेते थे, चाहे कितना भी दर्द हो। नंबर एक, जहां मोबाइल में कैमरा की क्वालिटी बढ़ती जा रही है, वही सीसीटीवी के कैमरा को अगर आपने नोटिस किया होगा तो उसके वीडियो की क्वालिटी बहुत खराब होती है। दरअसल इसके पीछे का रीजन ये होता है कि मोबाइल और कैमरा वगैरह में हम कभी-कभी वीडियो रिकॉर्ड करते हैं, लेकिन सीसीटीवी को 24 घंटे वीडियो रिकॉर्डिंग करनी होती है, जिसके लिए स्टोरेज चाहिए, और अगर वह वीडियो रिकॉर्डिंग हाई क्वालिटी की होगी तो ज्यादा स्टोरेज चाहिए होगी, जिससे कैमरा का प्राइस बढ़ जाएगा और उसे हर कोई अफोर्ड नहीं कर पाएगा, और इसीलिए ना चाहकर भी सीसीटीवी के कैमरे की क्वालिटी कम रखनी पड़ती है। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर हाँ तो इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और शेयर करें। आपको इनमें से कौन सा fact सबसे मजेदार लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। आपसे फिर मिलेंगे एक नई वीडियो और ढेर सारी रोचक जानकारी के साथ।